भारतिया क्रिकेट टीम पांच मैचों की एक दिवसिय अंतर राष्ट्रिय सीरीज के लिए वेस्ट इंडीज दौरे पर है जहां विराट कोहली की कप्तानी वाली टीम इंडिया आज से अपने द्विपक्षी असी रीज के अभियान की शुरुआत करेगी दोनों टीमों के बीच पहला मुकाबला त्रिनिदाद में खेला जाएगा यह दौरा भारतिय टीम के लिए एक ताजा अनुभव होगा अनिल कुंबले के मुख्य कोच से स्तीफे के बाद टीम इंडिया की यह पहली सीरीज होगी इसके लिए भारतिय खिलाडियों ने नेट्स में जम कर पसीना बहा रही है वही कप्तान विराट कोहली भी गैंदबाजी में अपना हाथ हाचमा रहे हैं तीम इंडिया ने हाल ही में संपन ICC Champions Trophy में अपने शांदार खेल का नजारा दिखाते हुए फाइनल में जगह बनाई लेकिन टूर्नामेंट के आखिरी मुकाबले में भारत को पाकिस्तान के खिलाफ 180 रन की हार का सामना करना पड़ा West Indies और अफगानिस्तान के बीच हाल ही मेसा माप तीन मैचों की एक दिवसिय अंतर राष्ट्रिय सीरीज एक रिनेक सेकंड बराबर रही मौसम भारत और West Indies के बीच खेले जाने वाले मुकाबले में मौसम के खुशनुमा रहने की उमीद जताई जा रही है अनुमान के अनुसार बादलक्र केट के मैदान से दूर रहेंगे और सूरज की रोशनी मैदान के उपर खिली रहेगी पिच West Indies के त्रिनिदाद के मैदान की पिच गेंबाजों के लिए फाइदे मन बताई जा रही है वही तेज गेंबाजों के साथ साथ स्पिनर भिया पना कहर बरपा सकते हैं इस पिच पर पहली पारी के मुकाबले दूसरी पारी में बल्ले बाजी करना आसान होगा ती में भारत की संभाविते कादश शिखर धवन अजिंके रहाने विराट कोहली कप्तान युवराज सिंग महिंद्र सिंग धूनी विकिट कीपर केदार जाधव होदिक पांडिया रविंद्र जडेजा मुहम्मद शमी उमेश यादव और भुवनेश्वर कुमार वेस्ट इंडीज की संभाविते कादश एविन लेविस कीरन पॉवेल शाय होप विकिट कीपर जॉनथन काटर जेसन मुहममद रोस्टन चेज रोवमन पॉवेल जेसन होल्टर कप्तान एशले नज अलजरी जोसफ और मिग्यूल कमिन्स दोनों टीमों के आखिरी पांच मुकाबले भारत हार जीत जीत हार जीत वेस्ट इंडीज जीत हार हार जीत